करो या मरो सिचुएशन है दोनों टीमों के लिए। धमाकेदार मैच है सनराइजर्स बनाम लखनऊ का। सनराइजर्स के गढ़ में खेला जाएगा ये मैच। और भाई जिस हिसाब से सनराइजर्स लास्ट मैच हार के आई है ना, पहली बैटिंग करते हुए भी, तो भाई उनके ऊपर थुई है। मुंबई ने बिल्कुल हलवली मचा दी भाई पॉइंट्स टेबल में, क्योंकि सनराइजर्स की भी अब कठिन हो गई है रेस क्वालिफाई करने की।
हाँ। हाँ। हम्म।
और लखनऊ अगर गलती से मैच जीत जाती है ना, तो आरसीबी से ज्यादा खुश तो कोई होगा ही नहीं।
हम्म। यार इन्होंने अ, हैदराबाद की थू कराई है। मैं कह रहा हूँ लखनऊ से ज्यादा थू किसी की बनती नहीं है, क्योंकि अपने ही ग्राउंड पे 235 पहले तुमने कोलकाता से खाए और तुम फिर 100 रन 98 रन से हार भी गए।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। 98 रन से हार गए।
हाँ, उससे बड़ी शर्म वाली बात क्या होगी।
तो भाई दोनों टीम पे दोनों टीम के ऊपर ही हुआ है। लेकिन भाई उस टाइम उस उस टीम में तो फिर के के आर है यार, सनराइज क्या कहते हैं, सुनील नारायण।
हाँ। हाँ।
भाई वो हिटिंग भी तो इतनी तगड़ी करके देता है, फिलिप सोल्ट इतनी तगड़ी हिटिंग करके गया।
हाँ हाँ।
तो भाई तुमने पावर प्ले में अपनी चुदवा ली, तो भाई उस मैच में तो तुम्हारा बनता ही था मरवाना।
पर बाकी इस मैच में क्या बनता है, क्योंकि जो जीतेगा उसका तो पलड़ा भारी हो जाएगा प्लेऑफ के लिए, जो हारा उसके चुत्तड़ भारी हो जाएंगे, सीधी सी बात है।
हाँ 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 हाँ। हाँ भाई वो तो सीधा सीधा फिर चौदह पे तो क्वालिफाई नहीं कर सकते ना आप, बहुत मुश्किल हो जाएगा।
मुश्किल हो जाएगा। नहीं उसके बाद भी इनके दो दो मैच बचे हैं, उसकी दिक्कत नहीं है, ग्यारह ही मैच हुए हैं अभी।
हाँ ग्यारह मैच तो है, लेकिन पॉइंट बारह ही तो है।
तो मैं कह रहा हूँ अगर मान लो मान लो एलएसजी हार गया तो बारह में छह, तो तब भी उनके पास दो मैच और होंगे, तो सोलह तो वो तब भी कर सकते हैं।
हाँ। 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 दो मैच और होंगे। अच्छा अच्छा।
हाँ वो मैं वो कह रहा हूँ, वो होंगे नहीं, बात अलग है।
एलएसजी छह जीता है, पांच जीता है?
छह जीता है भाई।
छह जीता है।
हाँ दोनों ग्यारह पे छह, ग्यारह पे छह हैं।
तो अच्छा अच्छा।
एक अ, हैदराबाद हमारी चार नंबर पे है और एलएसजी हमारी पांच नंबर पे है।
हाँ हाँ। पांच नंबर पे है।
हम्म।
तो हाँ फिर तो देखो, हाँ लेकिन क्रूशियल मैच तो रहने ही वाला है।
सीधी सी बात है, जो भी जीतेगा या हारेगा, आरसीबी जो है वो तो रोने वाली है, क्योंकि कोई ना कोई तो जीतेगा ही।
हम्म। हाँ। हाँ रोने वाली है। कोई ना कोई जीतेगा और उसके चांसेस बढ़ेंगे, तो आरसीबी के तो कम होने ही है।
हाँ हाँ हाँ
और लेकिन आरसीबी चाहेगी कि सनराइजर्स ले जाए मैच, क्योंकि उनका रन रेट भी थोड़ा शायद तंग करने वाला है।
हाँ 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 हाँ।
तो सनराइजर्स ले जाती है तो लखनऊ का और नीचे आ जाएगा, तो आरसीबी ऊपर आ सकती है।
हम्म हम्म हम्म।
वो चलो आरसीबी की बात है, वो तो कैलकुलेटर लेके बैठी हुई है, कैलकुलेटर से ही उनका कुछ हो सकता है।
हाँ
बाकी बात कर लेते हैं मैच की। तो भाई इस मैच में देखो हैदराबाद में होने वाला है, और जिस हिसाब से पैट कमिंस धमकी देके गया है ना, you will see some fireworks, तो भाई मेरे को लग रहा है कि ट्रेविस हेड धमाका करने वाला है इस मैच में।
मैच की। हाँ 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 भाई सारे ही करने वाले हैं, मैं बता रहा हूँ इस मैच में चाहे वो सौ पे ऑल आउट हो जाएं, पर वो जाएंगे उसी एटीट्यूड से कि 200 अब इस 300 बनाने हैं।
हाँ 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 हाँ।
तो भाई साहब एलएसजी वालों थोड़ा बच के।
चाहे भाई कैसी भी पिच दे दो, और एक तो हैदराबाद में मैच है, तो पिच भी शायद वो अपने हिसाब से बनवा दे।
हाँ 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 हाँ।
और अगर पहले बैटिंग कर रहे होंगे तो भाई वो तो आतम मचाने वाले हैं।
भाई वो टॉस जीत के जो है ना, वो आप बस यही सोच रहे होंगे टॉस जीतना है, क्योंकि एलएसजी की भी ना बॉलिंग लाइनअप बहुत वीक हो गई है।
हाँ। टॉस जीतना है। वो आपका मोहसिन खान चला गया, अगर उसकी इंजरी सीरियस हो गई तो वो तो बाहर है ही।
मोहसिन खान भी गया। हाँ
उसकी जगह आप किसको लाए, युद्धवीर सिंह को, वो भी दो में चौबीस खा के गया।
तो उसका भी इतना अच्छा नहीं है।
यार बहुत ही ज्यादा इनएक्सपीरियंस है उनकी बॉलिंग लाइनअप, मतलब यश ठाकुर, कृणाल पांड्या, रवि बिश्नोई जो फॉर्म में नहीं है, ये ये आपकी बॉलिंग लाइनअप है ही नहीं जो आपको आईपीएल जिताए।
हाँ हाँ। हाँ। है ही नहीं आप जो आईपीएल जीता है, सही बात है। आपका मयंक यादव नहीं है आपके पास, तो आप पेस से भी किसी को बीट नहीं कर सकते।
बीट नहीं, हाँ।
तो भाई अगर वही स्लोवर डिलीवरी आएगी ना तो आपको कुत्ता बना देंगे। और अभिषेक शर्मा की भी लास्ट मैच में फॉर्म नहीं थी, तो भाई इस मैच में तो वो भी धागे खोलने वाला है।
हम्म।
तो भाई मेरे को तो ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा तगड़ी शुरुआत करके लग रहा है देंगे, तो ड्रीम टीम में जरूर लेना।
खोलने वाला भाई। हम्म।
और ट्रेविस हेड को वाइस कैप्टन भी बना सकते हो।
हाँ बाकी हो सके अगर एलएसजी टॉस जीत जाए तो उनको भी जरूरी है कि बैटिंग ले ले पहले।
हाँ। हाँ। और मेरे को तो भाई चेंज लग ही रहा है कि कुलकर्णी की जगह शायद या तो डिकॉक या काइले मेयर्स, इनमें से कोई बंदा तो आने वाला है।
हाँ। यार आना ही चाहिए, मतलब वो बंदा अभी रेडी नहीं है, साफ दिख रहा है।
हाँ। और भाई तुम्हें भी क्वालिफाई करना है तो टफ कॉल लो।
और क्या मजाक क्यों कर रहे हो?
हाँ।
हमने टफ कॉल लेने के लिए कहा था कि डिकॉक की जगह मेयर्स लिया हो, इन्होंने ऐसे टफेस्ट कॉल ली दुनिया की, भाई साहब बच्चे को उठा है।
हाँ मेयर्स ले आओ। <laughs>
अबे यार हद ही कर दी। बाकी
किस टीम के साथ जा रहे हो?
भाई मैं बैक करूंगा हैदराबाद को ही यार, क्यों उन्हीं का बनता है, वो डिजर्व भी करते हैं जो ब्रांड ऑफ क्रिकेट इन्होंने इस आईपीएल में खेला था।
अच्छा। हाँ। हाँ सही बात है।
भाई इन्होंने ही शुरुआत की थी ये 270-80 की, कोई सोच भी नहीं रहा था तब भी।
हाँ हाँ। देखो भाई हैदराबाद के साथ चाहता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कुछ खलबली मचे टेबल में, तो मैं लखनऊ के साथ जा रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
और मेरे को लग रहा है कि kl rahul शायद इस बार फिर अच्छे इंटेंट से खेलेंगे, तो उनकी शायद एक तेज पचास आ जाएगी, लेकिन शायद पचास के बाद वो आउट हो जाएंगे।
हाँ।
और बाकी तो आपके पास कौन है, निकलस पूरन भी लास्ट मैच में फ्लॉप हो गए थे, तो उनकी तो बड़ी पारी आनी बनती है।
हम्म। हाँ।
मार्कस स्टोइनिस भी मेरे को कैप्टन लग रहे हैं इस बार, क्योंकि वो ओवर भी डाल रहे हैं और विकेटें भी आपको दे देते हैं।
हाँ।
एक अगर एक विकेट आ जाती है और तेज पारी आ जाती है तो कैप्टन बनने के पूरे पूरे चांसेस लग रहे हैं मेरे को।
हम्म।
ये तीन प्लेयर तो। और अगर बैटिंग फर्स्ट करते हैं ना तो दीपक हुड्डा के रन आ सकते हैं। अगर बैटिंग सेकंड करेंगे तो दीपक हुड्डा को ड्रॉप कर सकते हो। और अगर बॉलिंग फर्स्ट करते हैं तो नवीन उल हक को ले सकते हो, डेथ ओवर में विकेट चटका के देंगे आपको। और एक ऑप्शन है यश ठाकुर, उसको भी पिक कर सकते हो। ये दो पेसर्स आप पिक कर सकते हो अगर बॉलिंग फर्स्ट कर रहे हैं। और अगर बॉलिंग सेकंड कर रहे हैं तो आप सिर्फ नवीन उल हक के साथ जाना।
हम्म, पूरी टीम ही बता दी भाई ने। बाकी क्या नाम है, हैदराबाद से मैं कहूंगा अगर उनकी बैटिंग फर्स्ट हो रही है कोई मसला ही नहीं है भाई, उनकी बैटिंग लाइनअप पूरी ठोक दो, ठीक है, क्योंकि वो फोड़ने वाले हैं इस मैच में।
हाँ। हाँ। ठोक दो। हाँ हाँ। क्या एडन मार्करम भी वापस आते दिख रहे हैं?
पर अगर भाई मैं तो चाहूंगा एक मैच और आप मयंक अग्रवाल को बैक करो नंबर तीन के लिए, क्योंकि वो एक्सपीरियंस प्लेयर है।
ठीक है।
जब आप अनमोल प्लेयर अनमोल प्रीत जैसे ठुल्ले को आप दो मैच दे सकते हो तो मयंक अग्रवाल भी एक और डिजर्व करता है।
ठीक है। हाँ। दो मैच, हाँ हाँ।
भाई बता दो कि ये ब्रांड ऑफ क्रिकेट खेलना है, चाहे तू जीरो पे आउट हो जा पहली बॉल पर, मतलब कोशिश ऐसे ही करना।
एक डिजर्व करते हैं। हाँ हाँ हाँ। चाहे जीरो पे आउट हो जा। हाँ हाँ हाँ।
तो पर आप उसको टीम में मत लेना, आप अभिषेक शर्मा को जरूर लेना।
हम्म, हाँ।
और मैं कह रहा हूँ अगर बैटिंग फर्स्ट है उसको वीसी बना सकते हो, वो अच्छा फोड़ने वाला है इस मैच में।
हाँ हाँ। ठीक है।
ट्रेविस हेड भी फोड़ेगा और आपके पैट कमिंस को भी आप लेना जरूर, और बॉलिंग से आप नटराजन को जरूर बैक करना।
ठीक है। हाँ।
आप भुवी ड्रॉप कर दो, भुवी के ऊपर से विकेटें नहीं आने वाली, क्योंकि अगर वो पिच सपाट देंगे तो आप नटराजन को बैक कर लेना।
ठीक है। ठीक। सपाट देंगे, हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो मेरी तरफ से यही है हैदराबाद का।
तो हमने लगभग सात आठ प्लेयर बताया आपको ड्रीम टीम के लिए। बाकी कोई भी चेंजेस होगा हमारा आपका टेलीग्राम पे पूरी टीम मिल जाती है टॉस के बाद, और हमारे चैनल पे भी आपको ड्रीम टीम मिल जाती है आठ नौ बजे।
तो फॉलो सब्सक्राइब करते रहिए, प्यार दिखाते रहिए। And also thanks our sponsor Max Protein. Give away video भी मत देखना भूलिएगा, उसमें आप पाँच सौ हज़ार का प्राइज मनी जीत सकते हो। Stay tuned for more video.